दोस्तो खबर पाकिस्तान से है पाकिस्तान के हिंदू सांसद कीसो मल कियाल दास लगतार अल्प संख्यकों पर हो रहे अत्याच्यार के खिलाफ अब आज उठा रहे हैं। उनका कहना है कि वह देश से भेद भाव को पूरी तरा खत्म करना चाते हैं। इसी कड़ी में दास ने संसद के नीचले सदन में विधेक पेश कर समविधान में धार्मिक अल्प संख्यकों का उलेक गैर मुसलिम के रूप में करने का अनुरोध किया है। जिससे देश में भेद भाव खत्म करके परतेक नागरिक के लिए सामानता और अन्याय सुनिश्चित किया जा सके। आपको बता दे कि दास विपक्षी दल पाकिस्तान मुसलिम लीग नवाज पार्टी से सांसद है। उन्होंने नेशनल असेंबली पड़किरिया एवं कामका संचालन नियम 2007 के नियम 118 के तहत नेशनल असेंबली में गैर सरकारी विधेक पेस किया है। आपको बता दे कि संविधान संसोधन अधिनियम 2021 नामक इस विधेक का मकसद पाकिस्तानी गैर मुसलिमों के खिलाफ भेदभाव खत्म करना है। जिने संविधान में अलप संक्यक कहा गया है। उन्होंने कहा कि इस विधेक को सुईकार कर ततकाल परभाव से पेस किया जाना चाहिए। वहीं सरकार ने विधेक का विरोद नहीं किया है। और मामला संबंदित साई समीती को भेर दिया गया है। सदन की द्वी दल्य समीती द्वारा इसकी समीशा किये जाने के बाद इसे मद्दान के लिए प्रस्तूत किया जाएगा। वहीं दास ने विधेक के वारे में कहा कि देश की बड़ी आवादी को अल्प संक्यक घोसित करके उनसे भेदभाव करना समीधान 1973 की भावना के विरुद है। इस आवादी ने जीवन के हर छेतर और देश के विकास एवं उजवल भविष में मातपूर्ण योगदान दिया है। उन्होंने कहा संविधान में चार बार अल्प संक्यक और पंदरा बार गैर मुसलिम सब्द का पड़ियोग किया गया है। जो संविधान निर्माताओं के आसे को दर्साता है। लिहाजा अब संक्यक की जगा गैर मुसलिम सब्द का पड़ियोग कर विसंगती को दूर किया जाना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि संविधान संसोधन पाकिस्तान में पड़ते एक नागरी के लिए समानता और नियाय स्थापित करने का एक रजनातबंक पड़ियास होगा। वहीं आपको बता दे की पाकिस्तान की कुल 22 करॉर की आबादी में गैर मुसलिमों की आबादी सारे तीन परतिसत के करीब है। पाकिस्तान में हिंदू सबसे बड़ा अर्ब संक्यक समुदाय है। वहीं अधिकारिक अनुमान के नुसार पाकिस्तान में 75 लाख हिंदू रहते हैं हालकि हिंदू समुदाइक के नुसार उनकी अबादी 90 लाख से अधिक हैं यहां हिंदू अबादी का एक बड़ा हिस्सा सिंध प्रांत में बसा हुआ है हिंदू के अलाबा पाकिस्तान में अन्य अल्प संख्यकों में इसाई, अहमदी, बहाई, पार्सी और बौध सामिल है आपका इस खबर पे क्या करना है कमेंट जरूर करें